छत्तीसगढ़ में आरक्षण को लेकर सियासी पारा चढ़ता जा रहा है। कांग्रेस और भाजपा दोनों ही आरक्षण बिल पास नहीं होने के विवाद को लेकर एक दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं। भाजपा का कहना है कि जब आरक्षण बचाया जा सकता था तो ऐसा क्यों नहीं किया गया। वहीं कांग्रेस का कहना है कि जब कर्नाटक में बढ़ सकता है तो छत्तीसगढ़ में क्यों नहीं। इसी क्रम में balod जिला कांग्रेस कमेटी पिछड़ा वर्ग विभाग के अध्यक्ष केजूराम सोन बोईर ने कहा कि किसान मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के नेतृत्व वाली सरकार द्वारा सत्ता संभालते ही छत्तीसगढ़ के 2.75 करोड़ जनता की आर्थिक, सामाजिक एवं राजनीतिक संवर्धन एवं सशक्तिकरण की दिशा में पहले ही पल से प्रयासरत है। सभी वर्गों को समाज में उचित सम्मान मिले, जीवन की मूलभूत सुविधाओं पर उनका अधिकार हो और पूरे आत्मसम्मान के साथ ये आगे बढ़ सके। इस उद्देश्य को लेकर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के द्वारा विधानसभा का विशेष सत्र बुलाकर नवीन आरक्षण विधेयक सर्वसम्मति से पारित कर दिया गया है एवं आपके पास आपके हस्ताक्षर हेतु प्रेषित किया गया है। अतः महामहिम राज्यपाल से विनम्र आग्रह है कि छत्तीसगढ़ की जनता को उनका अधिकार एवं उचित न्याय प्रदान करते हुए विधेयक पर हस्ताक्षर करने की कृपा करें।
माननीय विधानसभा के द्वारा प्रस्ताव पारित किया गया है, आरक्षण की पात्रता हेतु विधानसभा में पारित कर चुके हैं। आज माननीय राज्यपाल के साइन नहीं करने से हमारे लाभार्थियों को लाभ नहीं मिल पा रहा है। तो आज इस जिला कांग्रेस कमेटी पिछड़ा वर्ग विभाग की तरफ से हम सभी जिला कांग्रेस कमेटी के पूरा पदाधिकारी, ब्लॉक कांग्रेस कमेटी के पूरा पदाधिकारी एवं पंचायत, साथ ही त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था के अंतर्गत सभी हमारे पदाधिकारीगण आज उपस्थित होकर माननीय राज्यपाल महोदया जी के नाम से हम सब ने ज्ञापन दिया है और अनुरोध किया है कि वो जल्द से जल्द साइन करें। और उसके ज्ञापन देने से पहले हमने सद्बुद्धि यज्ञ भगवान हनुमान जी और भगवान शंकर जी को प्रार्थना भी किया है कि उन्हें सद्बुद्धि प्रदान कर साइन करने हेतु प्रेरित करें।
इसी निवेदन के लिए आज हम लोग पूरा कांग्रेस के पिछड़ा वर्ग विभाग के सभी साथियों के साथ कलेक्टर महोदय को राज्यपाल के नाम से ज्ञापन देने के लिए उपस्थित हुए हैं। निश्चित तौर पे हर वर्ग को इससे लाभ मिलेगा। जो विधानसभा में प्रस्ताव पारित किया गया है वो प्रस्ताव जन जन के लिए है। राज्यपाल नहीं मालूम क्यों दस्तखत नहीं कर रही है, किसके दबाव में है, उसे दस्तखत तो निश्चित तौर पे करना होगा। इन्हीं आशा के साथ हम लोग ज्ञापन देने यहाँ आए हैं।
balod से रूपचंद जैन, cg vision TV.